साथियों सेना को मजबूत करने की बात हो या फिर शहीदों को सनमान कुछ लोगों के लिए देश से भी अपड़ा अपना परिवार है परिवार के हीत है आज देश को राष्ट्रिय समर्समारक मिलने जा रहा है लेकिन राष्ट्रिय पुलीस मेमोरियल की पी तो यही कहानी थी इस मेमोरियल को बनाने और राज को समर्पित करने का सौपाएगे भी हमारी ही सरकार को मिला करिब दाई दसक पहले इस स्मारक की फाइल चली थी बिच में अटल जी की सरकार के समय बात आगे बढ़ी लेकिन उनकी सरकार के जाने के बार स्थीती फिर से जस्की तस हो गई साथियों आज देश का हर फोजी हर नागरिक यह सवाल पूत रहा है कि आकिर सहीदों के साथ हमारे नायकों के साथ यह वरताव क्यों किया गया देश वासियों के साथ शहीदों के परिवारों के साथ देश के लिए खुद को समर्पित करने वाले मानायकों के साथ इस तरह का अन्याय क्यों किया गया आखिर वो कौन सी बज़े थी जिसकी बज़े से किसी का ध्यान शहीदों के लिए समारक पर नहीं गया भाई और बेहनों इंडिया फास्ट या फैमिली फास्ट इंडिया फास्ट और फैमिली फास्ट का जो अंतर है वही इसका जबाब है स्कूल से लेकर अस्पताल तक हाइवे से लेकर एरपोर्ट तक स्टेडियम से लेकर एवार्ड तक हम देखते आ रहे थे हर जगह एकी परिवार का नाम जुड़ा रहता था कि एकी परिवार के गुणगान का परड़ाम उसका दुछ परड़ाम यह निकला कि इनकी सरकारों में भारत के इतिहास भारत की महांता या फिर भारत की परमपरा को कभी महत्म मिला ही नहीं इसलिए सरकार में आने के बाद हम स्थिती को बदलने में हर तरस से जुटे गए आज सरदार पटेल हो या बाबा साब आमबेड कर हो या फिर नेता जी सुभाचंद्र भोज हो हमारे राष्ट पुरूशों को राष्ट के गरों के साथ न्यू इंडिया की आत्मा उसकी पहचान के साथ जोड़ा गया है साथियों मेरा ये भी स्पष्ट मानना है और ये मैं दिल से बताता हूं मेरा स्पष्ट मानना है कि मोधी महत्वपुन नहीं है बलकि इस देश की सब्वेता संस्कृती और इत्यास सबसे उपर है कि मोधी याद रहे न रहे परंतु इस देश के करोड़ों लोगे के त्याक तपस्या समर्पर वीरता और उनकी शार्य गाथा अजर अमर रहनी ही चाहिए